जय मत अदीबडों को मेरा चरण स्पायर शौट सभी छोटों को मेरा प्यार कैसी है आप सब्सक्राइब करते हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे इस साल पहुत सारी ऐसे असी घटनाय घटेत होएं क्योंकि केतु का साल यानिकी अनरजी का साल फिर सूरे ग्रहन हो गया अब चंद्रग्रहन होने वाला है शरत पूर्णिमा के दिन चंद्रमा प्रित्वी के बहुत ही निकट होता है और चंद्रमा की सोला कलाओं की जो आभा होती है वो प्रित्वी के प्रतेक जीव को बहुत प्रभावित करती है इसलिए शरत पूर्णिमा का हम सब वेसबरे से इंतजार करते हैं शरत पूर्णिमा की रात चंद्रमा से न खुले आस्मान के नीचे खीर बना कर रखते हैं, ऐसा कहा जाता है कि उसमें चंदर्मा की अम्रे तवर्शा होती है, फिर उसका भोजन करने से, उसको ग्रहन करने से उत्ताम माना जाता है, सेहत संबंदित परिशानिया कम होती है, बेसिकली. अगले दिन सुबह उसको ग्रहन करना चाहिए, इसकीर को खाना चाहिए, इसकीर का सेवन करना चाहिए, ऐसी भी इस दिन खुले आस्मान में खीर रखना सही होगा या नहीं, ये मैं आपको बताने आई हूँ, क्यूंकि इस बार शरत पोर्णे मा पर है चंद्र ग्रहन. चंद्र ग्रहन पड़ रहा है, और मैं आपी में से कुछ लोग मुझे इधर उदर से लिंक उठा कर भी भेज रहे हैं, और मेरे से सवाल भी कर रहे हैं, कि साम आप बताईए, शरत पोर्णे मा पर क्या करना है, क्यूंकि सब ऐसे बता रहे हैं, खीर बना के रखिए, तो व हैं, बहुत सारी माननेताय हैं, वैसे इस साल 28 अक्टूबर को शरत पोर्णे मा है, और पंचांग के अनुसार, अश्मिन महिने के शुक्ल पक्ष की पोर्णे मा तिथी पर शरत पोर्णे मा मनाई जाती हैं, हमारे हिंदु धर्म की जो मान्यताएं है उसके अनुसार शरत पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी जैसा कि मैंने कहा न सोला कलाओं से परिपूर्ण होते हैं साथ ही इस दिन आस्मान से अम्रित की बरसात होती है ऐसा कहा जाता है इसलिए इस दिन खीर चंद्रमा को भोग के रूप में लगाई जाती है और फिर उसके बाद कुद ग्रहाइंड करने के से उत्तमफल की प्राप्ति होती है विसके लिए आपकी सेहत में सुधार होता है चंद्रबूजन करना बहुत अच्छा माना जाता है सत्यनरायण की कथा सुनना बहुत अच्छा माना जाता है सत्यनरायण की कथा पढ़ना बहुत अच्छा माना जाता है वैसे भी पूर्णिमा कर देने और पूरणमाशी कर देने कादशी कर देने तो सत्यनरायण की कथा क संयोग बन रहा है और ये चंद्रग्रहन भारत में भी दिखाई देगा अब दिखाई देगा दोसुतक भी मानने होगा तो ज्योति शास्त्र में देखे चंद्रग्रहन की जो घटना होती है उसको बिलकुल भी शुब नहीं माना जाता है ऐसे में शरत पूर्णिमा पर अब कब लग रहा है ये चंद्रग्रहन इसको समझते हैं देखे ये चंद्रग्रहन उनत्तिस ऑक्टूबर की रात को एक बचकर छे मिनिट पर शुरू हो जाएगा और दो बचकर बाइस मिनिट पर ये खत्म हो जाएगा चंद्रग्रहन मध्यरात्री में ही पढ़ रहा है लेकिन जब भी किसी प्रकार का ग्रहन लगता है चाहिए वो सूरे ग्रहन हो या चंद्रग्रहन हो तो सूतक काल ना कुछ घंटे पहले से ही मानने हो जाता है तो इसका जो सूतक काल रहेगा वो 28 ओक्टूबर को दो पहर के बाद से शुरू हो जाएगा लगवक समझ लीज जाकर मूर्तियों को सपर्ष करना या अपने घर के मंदिर में बैठके पूजा करना या बिलकुल भी शुब नहीं माना जाता है तो अब ऐसी में हम सब को क्या करना चाहिए हम सब को चंद्रग्रहन पढ़ने के बाद में यानि कि 29 ओक्टूबर की सुभा जब आप सो कर मनिर में भी घंगा जल जरूरच जुड़कि यह बहुत जरूरी है फिर चावल डालकर आप दिये में एक लेशे मिट्टे का देपक ले लेजिए वसमें चावल डालए थोड़े से गाए के घी की गाय नाले और एक बद्टी का देपक रगा कर आपने घर के मंदिर में दीपक जलाना है। यह बहुत जरूरी है क्योंकि ग्रहेंट लगा है तो इसके जो दुष परिणाम है वो आप सब के ऊपर ना पड़ें इसलिए मैं आपको बता रहें। सबसे पहलें चलिसा लग जह ना पुष सूहक लगने से पहलेंस जरूरी हuuट तो आप शरूरी सлек जोड़ें। तुल सी डाल देशर तुलसी के पत्तों को जरूरी अधान लगता है। आप ऐसे सोच के चलिए कि ग्रहन लगता है तो आपके जो खाने पीने की बस्त में बनी होई है उस पे उस ग्रहन का दुष परिणाम नहीं आता है तो यह बहुत जरूरी हो जाता है करना चंद्रव्रहन से पहले और उसके बात में स्टान करके जैसे कि मैंने कहा आपने घर के मंदिर में आप घर में एक कंगा चल चण के दूप अगर्वत्ती जलाएए एक बत्ती का चावल डाल कर क्योंकि चंद्रमा ग्रहन लगा तो बहुत छोटी सी चीज़ है करने के लिए लेकिन करनी है और इस बार देखिए शरत पूर्णिमा पर क्यूंकि चंद्रग्रहन लग रहा है तो ऐसे में चंद्रदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए आप जब ग्रहन खत्म हो जाएगा यानि कि रविवार की मध्यरात्र में जब ग्रहन खत्म हो जाएगा तो रविवार की सुभा जरूरी हो जाता है कि आप जल्दी उठकर स्नान करें और स्नान करकर शिव मंदिर में जरूर जाईए क्योंकि चंद्रबा को आपने मस्तक पर किसने में राजवान कर रखा है देवों के देव महादेव ने तो शि जरूर चड़हिए अब की दिन चड़े ना चड़हिए लेकिन आज के दिन डाल कर आप बोले बाबा का अभीशेघ जरूर करें पिर बहां जयाकर कि आप घी का दीपक बोले बाबा के समकष जलाकर जरूर रखिए चिप जी के सामने क्योंकि शिव raganda मतलब चंद्रबूज पीज पसे पित्रों के नाम का जरूर लगाना है इन पित्रों के नाम का दीपक आप सुबह लगाएंगे और उचाम भी लगाएंगे जब भी ग्रहन पढ़ता है तो ग्रहन के बाद नान के बाद दान का बहुत महत्व होता है तो आप दान जरूर करके आईए एक किलो चावल लीजे और अपने घर के हर एक व्यक्ति से थोड़े थोड़े चावल उसी में दो-दो मुठी अगर घर पर आपके अल्रड़ी स्टॉक है तो आप हर किसी से बोले दो-दो मुठी चावल एक थैली में एक अठा कर लेंगे हर जरूर करने से ना इस ग्रहन के दुश परिणाम नहीं मिलेंगे क्योंकि अगर इस ग्रहन के दुश परिणाम आपको मिल गए ऐसा हो गया तो आपकी मानसिक शांतिक खतम हो जाती है और वैसे भी चंदर प्रहन आप ऐसे समझें कि जो व्यक्ति जो लोग जिनका टोटल डे पैदा हुए हैं या 20 तारिक को पैदा हुए है जिनका टोटल नंबर दो बनता है अंक शास्त्र के अकॉर्डिंग तो उनके लिए चंद्र ग्रहन बहुत जादा मैं कहूंगे अच्छा नहीं है करकराशी वालों के लिए अच्छा नहीं है मैं ऐसा कहूंगे तो आप लोगों था कि शरत पूर्णिवा पर हम चंद्रमा की रोशनी लें कि नहीं लें खीर बना कर रखें कि नहीं करना है ऐसा जो भी आपको यह बता रहा है कि ऐसा करने से यह होता है वह होता है लेकिन आपको पुरानी जो माननेता हैं बनाई गई है ना वह इसलिए बनाई गई है कि हम समय समय पर अपने तीस त्योहारों के द्वारा हम पूजा पाट करते रहें। लेकिन कई बार क्या होता है कि जब त्योहार का समय है कुछ ग्रहों की स्थिती ऐसी बनती है कि पुरानी माननताओं से हट कर भी हमें कुछ करना पड़ता है। तो आख बंद करकर सिर्फ हमें पुरानी माननताओं को मान कर नहीं चला है। हमें आज की परिस्तिती को समझते हुए और पुरानी माननताओं को मिलाते हुए कारे को करना है। तो इस वार क्योंकि शरत पुर्णीमा पर चंदरग्रहन लग रहा है तो आप ऐसा कुछ भी मत करिएगा कि चंदरबा की रोशनी में जाए। और यह जितनी लोग भी आपको कहरें ना मेडिटेशन करेंगे फुल मून है यह है वो है आप यह गलती मत करेगा। मेरी एस-to-advise family के मेंबर से तो मैं हाग जोड कर रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग यह गलती मत करना। आप लोग इस चंदरग्रहन के दुष परिणाम से बचने के लिए जो मैंने आपको कहा है से बही करिएगा और चंदरग्रहन के टाइम घर में रहिएगा चंदरग्रहन की रोशनी अपने उपर मत लिजेगा क्योंकि चंदरबा अगर खराब हो जाता है आपका मन खराब मा आपका में अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़ुक करेंगा और चानल को सब्सक्राइब करना मत भूले का जया माता लिए झाल